हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने ही चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों क्लास इलेवेंथ केमिस्ट्री में चैप्टर ट्वेल्व हम स्टार्ट कर चुके हैं, जिसमें दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे कार्बनिक यौगिक और अकार्बनिक यौगिक क्या है और अंतर। दोस्तों इस चैप्टर में सबसे महत्वपूर्ण चीज है आईयूपीएसी नामकरण, मतलब नामनक्लेचर आप दोस्तों कार्बनिक कंपाउंड्स। जो भी आपका नामनक्लेचर है, आईयूपीएसी नामकरण है, इससे हर वर्ष क्वेश्चन पूछा जाता है। और ध्यान रखें दोस्तों, इसके पहले मैंने एक साल पूरा वीडियो बना दिया आईयूपीएसी नामकरण, लेकिन इस बार कुछ मॉडिफाई करके कुछ बेहतरीन तरीके से शॉर्ट ट्रिक की सहायता से पूरा आपको आईयूपीएसी नामकरण कराऊंगा। और जो वीडियो आएगा रेगुलर आएंगे, ठीक है, और आप लोग प्लीज उसे जरूर देखना, क्योंकि जो आईयूपीएसी नामकरण है, मैं कहता हूं आप जीरो होना कोई दिक्कत नहीं, हीरो बन जाएंगे आप। आईयूपीएसी नामकरण में यदि जीरो हो तो हीरो बनाने का मेरा काम, ये गारंटी कहता हूं। बस आप आईयूपीएसी नामकरण जरूर देख लेना मेरे भाई, हमेशा जिंदगी के लिए कभी नहीं भूल पाओगे यार आईयूपीएसी नामनक्लेचर, ठीक है। तो चलिए जो आज का टॉपिक है, कार्बनिक यौगिक क्या है। ऐसे यौगिक जो कार्बन से मिलकर बने होते हैं, कार्बन और हाइड्रोजन से, है ना, और अन्य तत्वों से मिलकर बने होते हैं, लेकिन उसमें कार्बन होना चाहिए। तो ऐसे यौगिक जो कार्बन से मिलकर बने होते हैं उन्हें कहते हैं कार्बनिक यौगिक। अकार्बनिक यौगिक ऐसे यौगिक जिनमें कार्बन की उपस्थिति नहीं होती, मतलब जिसमें कार्बन नहीं होता दोस्तों, उसे हम कहते हैं अकार्बनिक यौगिक। तो कार्बनिक यौगिक जिसमें कार्बन उपस्थित है, अकार्बनिक यौगिक जिसमें कार्बन उपस्थित नहीं है। तो दोस्तों चीजें क्लियर हो गया होगा, कार्बनिक यौगिक और दोस्तों अकार्बनिक यौगिक, मतलब organic compounds और inorganic compounds, क्लियर। तो दोस्तों इसमें जो difference है वही अपन चर्चा करने वाले हैं। तो पहला difference दोस्तों, कार्बनिक यौगिक की संख्या बहुत अधिक है, लगभग 10 लाख। दोस्तों प्रतिवर्ष लगभग 7000 नए यौगिक बनते हैं कार्बनिक यौगिक, ठीक है। लेकिन दोस्तों अकार्बनिक यौगिक की कुल संख्या लगभग 75,000 है, ज्यादा नहीं है, ठीक है ना दोस्तों। कि सॉरी 7,500 है, ठीक है दोस्तों, 75,000 नहीं, सॉरी मैं बोल दिया, 7,500 कुल है, कुल लगभग की बात कर रहे हैं, लगभग की बात कर रहे हैं। तो कार्बनिक यौगिक सोचिए लगभग 10 लाख है और इसमें लगभग 7,500, जितना टोटल अकार्बनिक यौगिक है ना उतना कार्बनिक यौगिक प्रतिवर्ष नया लगभग बन जाता है, ठीक है। चलिए अगला दोस्तों देखते हैं, विभिन्न कार्बनिक यौगिक में काफी समानताएं होती हैं, क्योंकि दोस्तों इतने ज्यादा कार्बन हैं, देखिए एक ही अणुसूत्र है लेकिन अलग-अलग नाम से उन्हें पहचाना जाता है संरचना के कारण, इसलिए दोस्तों लगभग इसमें काफी समानताएं होती हैं। लेकिन दोस्तों अकार्बनिक यौगिक में इस प्रकार से किसी भी तरह से समानताएं नहीं पाई जाती। अगला दोस्तों, कार्बनिक यौगिक बहुधा जटिल होते हैं किंतु अस्थायी होते हैं। जटिल यौगिक का अणुभार बहुत अधिक होता है, मतलब जटिल होते हैं, मतलब बहुत लंबी श्रृंखला होती है। जैसे दोस्तों बहुत, जैसे आपको यदि एक प्रोटीन साधारण बता दूं तो सी छह सौ बासठ, एच दस मतलब एक हजार बीस, एन एक सौ तिरानवे, ऑक्सीजन का दो सौ एक, सल्फर एस फोर, मतलब इतना लंबा होता है, सूत्र याद करने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों जो अकार्बनिक यौगिक है ना, इनके अणु कम जटिल होते हैं, दो या तीन परमाणुओं से मिलकर बनी हुई श्रृंखला वाले यौगिक होते हैं, जैसे H two O two, H two S O four, H two S O five, ये सारे के सारे अकार्बनिक यौगिक हैं। तो ये जटिल होता है, अस्थायी होता है, लेकिन ये कम जटिल होता है। अगला दोस्तों, ये समाव्याप्ता गुण प्रदर्शित करते हैं। कौन सी गुण दोस्तों? तो समाव्याप्ता गुण को क्या करते हैं? प्रदर्शित करते हैं। और दोस्तों ये जो होते हैं अकार्बनिक यौगिक समाव्याप्ता गुण प्रदर्शित नहीं करते, ठीक है। अगला दोस्तों, कार्बनिक यौगिक में बहुरूपता का गुण पाया जाता है, अकार्बनिक यौगिक में बहुरूपता का गुण नहीं पाया जाता। बहुरूपता का मतलब दोस्तों, जैसे दो या तीन यौगिक हैं, उनका मूलानुपाती सूत्र एक ही हो सकता है, समझ रहे हैं बात को। जैसे एसिटिलीन सी टू एच टू और दोस्तों बेंजीन का, ये दोनों का गुणांक एक ही होता है, मतलब मूलानुपाती सूत्र समान होती है। तो दोस्तों ऐसे भिन्न भिन्न यौगिक जिनके मूलानुपाती सूत्र हो वो दोस्तों बहुरूपता का गुण प्रदर्शित करते हैं, जबकि अकार्बनिक यौगिक में ऐसा कोई दोस्तों फॉलो नहीं होता, मतलब बहुरूपता का गुण प्रदर्शित नहीं करते। अगला दोस्तों सिक्स नंबर, इसमें सहसंयोजक बंधन होता है, मतलब सहसंयोजी बंध से आबंधित होते हैं, इसलिए इनका आयनन नहीं होता और अभिक्रिया धीमी गति से संपन्न होती है, ठीक है। जबकि दोस्तों अकार्बनिक यौगिक में वैद्युत संयोजन बंधन होता है, इस कारण से इनका आयनन हो जाता है और इनकी अभिक्रियाएं तीव्र गति से संपन्न होती है। मतलब यहाँ पर एक निष्कर्ष निकला कि जो कार्बनिक यौगिक हैं उनकी जो रासायनिक अपक्रिया दोस्तों मंद गति से होती है, जबकि यानी धीमी गति से होती है, जबकि अकार्बनिक यौगिक की रासायनिक अपक्रिया तीव्र गति से होती है। अगला नंबर दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन है, ये प्रायः वाष्पशील होते हैं। वाष्पशील का मतलब क्या होता है दोस्तों, जैसे खुला पे छोड़ दें तो सीधे ठोस से द्रवित अवस्था में न बदलकर सीधे गैस अवस्था में बदलकर सीधे दोस्तों वायु में मिल जाएं, तो ये कहलाती है वाष्पशील, ठीक है ना। और इनका गलनांक व क्वथनांक अकार्बनिक यौगिक की अपेक्षा कम होते हैं। दोस्तों अकार्बनिक में ये प्रायः बाष्पशील होते हैं और इनके गलनांक और क्वथनांक कार्बनिक यौगिक की अपेक्षा अधिक होती हैं, ठीक है। अगला दोस्तों देखते हैं अपन, ये प्रायः जल में घुलनशील हैं। कौन से? ये जो कार्बनिक यौगिक है जल में घुलनशील हैं। और दोस्तों कार्बनिक विलायकों में भी क्या होते हैं? विलय होते हैं। यहाँ पर मैंने घुलनशील बोल दिया, जबकि घुलनशील नहीं, यहाँ अघुलनशील लिखिएगा, ठीक है। अघुलनशील होते हैं। कैसे होते हैं दोस्तों? अघुलनशील होते हैं, ठीक है। और अकार्बनिक यौगिक दोस्तों कार्बनिक विलायकों में प्रायः अविलेय होते हैं। अगला, ये प्रायः प्राणियों एवं वनस्पतियों में मिलते हैं, जबकि ये प्रायः खानों में मिलते हैं। इस प्रकार से दोस्तों नौ अंतर है, नौ अंतर है, है ना। छह से सात मिनट का वीडियो है, आशा करता हूं इसे आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, है ना। अंतर का दोस्तों आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, फिर कुछ और बेसिक चीजें अपन चर्चा करते हैं। ये स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, आगे बढ़ा दूं मेरे भाइयों, ये आपका रहा। फिर इसके आगे बढ़ा दें अपन सेवन नंबर, यहां से दोस्तों थोड़ा सा पेज यहाँ पे चेंज मैंने किया था, ऐसे में आप लोग ले लीजिए। ये स्क्रीनशॉट तो लेते हैं, कई लोग मेरे भाई लोग कहते हैं कि सर प्लीज आप स्क्रीनशॉट लेने के लिए समय दिया करें, इसलिए मैं दोस्तों स्क्रीनशॉट लेने के लिए समय दे देता हूं, ठीक है। तो ये स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए कुछ और बेसिक चीजें आपसे हम चर्चा कर लेते हैं। तो जैसे यदि बात करें दोस्तों कि जो आपके कार्बनिक यौगिक हैं, कार्बनिक यौगिक कहां कहां पाए जाते हैं, तो जैसे मैं बात करूं खनिज पदार्थ, खनिज पदार्थों में दोस्तों कार्बनिक यौगिक पाए जाते हैं। अब ये खनिज पदार्थ है क्या मेरे भाई? खनिज पदार्थ क्या है कि ऐसे पदार्थ जो पृथ्वी अथवा खानों से प्राप्त होते हैं। कहां से दोस्तों? पृथ्वी से प्राप्त करते हैं और खान से प्राप्त करते हैं, उन्हें कहते हैं दोस्तों खनिज पदार्थ, है ना। जैसे नाइट्रोजन, सल्फर, फास्फोरस आदि के यौगिक दोस्तों इसमें मिले होते हैं। तो ये खनिज पदार्थ भी क्या कहलाते हैं, कहां से मिलते हैं दोस्तों? पृथ्वी और खान से, और खनिज पदार्थ भी कार्बनिक यौगिक होते हैं। अब यदि मैं कह दूं वनस्पतिक पदार्थ, वानस्पतिक पदार्थ, ठीक है दोस्तों, वानस्पतिक पदार्थ ये कहां से मिलेंगे? तो ये दोस्तों मिलेंगे पेड़ पौधों से। कहां से मिलते हैं? पेड़ पौधों से। ये दोस्तों बेसिक चीज है, इसलिए मैं बताना चाहता हूं थोड़ा बहुत। तो ऐसे पदार्थ दोस्तों जो पेड़ पौधे से प्राप्त हो, जैसे प्रोटीन है, है ना, मेलिक अम्ल है, ऑक्जेलिक अम्ल, तो ये दोस्तों कहां से प्राप्त हो रहे हैं? तो ये वेजिटेबल्स सब्सिस्टेंस होता है दोस्तों, मतलब वानस्पतिक पदार्थ होता है। यदि मैं कह दूं जंतुजनित पदार्थ, जंतुजनित पदार्थ क्या है दोस्तों? तो ऐसे पदार्थ जो जीवों से प्राप्त की जाती है, जैसे दोस्तों यूरिया है ना, ये यूरिया दोस्तों मूत्र से प्राप्त होता है। आप लोगों को पता होगा कि चाहे कोई भी जीव जंतु हो दोस्तों, उसके मूत्र में ये यूरिया होता है। N H two C O N H two, urea का क्या होता है? सूत्र होता है। और दोस्तों ये आपको क्यों बदबू देता है? जब ये अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है, खुले वायु से क्रिया करके यूरिया जो है अमोनिया में कन्वर्ट होता है, तभी दोस्तों ये हमको क्या है, गंध के रूप में प्राप्त होता है। मतलब गंध, जैसे कहीं पे आप जाते हैं देखते हैं कि थोड़ा सा बू आती है, तो इसका कारण क्या होता है दोस्तों? अमोनिया। अब दोस्तों यदि मैं बात करूं कि कार्बन के इतने ज्यादा यौगिक क्यों पाए जाते हैं, बताइए। तो दोस्तों आपसे मैं बताना चाहता हूं कि कार्बन का होता है परमाणु क्रमांक कितना? छह। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दोस्तों वन एस टू और two S two, two P two, मतलब पहले में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में चार इलेक्ट्रॉन। अब दूसरे में चार इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, मतलब कार्बन में चतुःसंयोजी बंध बनाने की क्षमता होती है। और दोस्तों कार्बन की संयोजकता चार होती है, अर्थात कार्बन की संयोजकता चार होने के कारण अन्य परमाणुओं के साथ सहसंयोजक बंध द्वारा क्या करता है, जुड़ता है और चार अन्य परमाणुओं को जोड़ने में सक्षम रखता है। इसी कारण से दोस्तों सबसे ज्यादा ये मतलब तत्वों को जोड़ने की क्षमता रखता है, सहसंयोजक बंध बनाने की क्षमता रखता है। इसी कारण से यह दोस्तों अधिक से अधिक यौगिक का निर्माण करता है। और साथ ही दोस्तों इसकी जो श्रृंखलन होती है वो दो प्रकार से होती है। एक तो खुली, जैसे ये कार्बन, ये दोस्तों कार्बन कार्बन की श्रृंखला है, ऐसे ये खुली श्रृंखला हो गई। खुली श्रृंखला मतलब दोस्तों इसमें अन्य कोई भी परमाणु जुड़ सकते हैं। और बंद श्रृंखला भी होती है, जैसे ये कार्बन हो गया, ये देखिए ये आपको खुली श्रृंखला नहीं नजर आ रही, ये बंद श्रृंखला है। तो दो प्रकार से श्रृंखला प्राप्त होती है, खुली श्रृंखला और बंद श्रृंखला, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें हैं मेरे भाई। मैं कोशिश करूंगा कि जो आपका वीडियो आए तो आईयूपीएसी नामकरण से आए। तो दोस्तों मैं आपको आईयूपीएसी नामकरण का वीडियो लाऊंगा जो कि विधिवत रहेगा, महत्वपूर्ण रहेगा। आशा करता हूं आप सब देखेंगे, ठीक है, और विधिवत जानकारी प्राप्त करेंगे। चलते हैं दोस्तों, ये छोटा सा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।